T20 world cup करीब आ रहा है और सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर भारतीय टीम के ओर से कौन से ऐसे तेज तेज गेंदबाज होंगे जो टीम में शामिल होंगे। सबके सबके दिमाग में ये सवाल है और इस सवाल का जवाब दिया है पूर्व क्रिकेटर zaheer khan ने। उन्होंने बताया कि ऐसे कौन से तेज गेंदबाज होंगे जिन्हें टीम में शामिल करना चाहिए और सबसे बड़ी बात उन्होंने ये बताई है कि आखिर T20 world cup 2024 में कौन सा भारतीय खिलाड़ी एक्स फैक्टर बनकर आएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल, अगर zaheer khan की बात करें तो पूर्व क्रिकेटर है, वो भारत के खेल चुके हैं, एक्सपीरियंस है उनको अच्छा खासा, और यहाँ पे अब उन्होंने अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बताया है कि कौन से वो चार भारतीय तेज गेंदबाज हो सकते हैं जो T20 world cup 2024 के लिए भारत की स्क्वाड में होने ही होने चाहिए।
बिल्कुल
तो पहले आपको बताते हैं आखिर zaheer khan ने अपने बयान में क्या कहा है, किन गेंदबाजों का नाम लिया है। मुझे लगता है कि आप निश्चित रूप से jasprit bumrah और mohammed siraj को देखेंगे। इसके बाद arshdeep singh आपको थोड़ा वेरिएशन मिलेगा क्योंकि वह बाएं हाथ का पेसर है, वह अच्छे यॉर्कर फेंकता है, तो वह एक अतिरिक्त लाभ है। फिर मैं mohammed shami पर विश्वास करता हूं क्योंकि अगर वह फिट है और सिलेक्शन के लिए उपलब्ध है तो वह विश्व कप के दौरान आपके लिए एक एक्स फैक्टर विकल्प हो सकते हैं। इसलिए मैं इन चार तेज गेंदबाजों को चुनूंगा क्योंकि चार तेज गेंदबाजों को निश्चित रूप से जाना चाहिए। आप इसमें देख सकते हैं कि zaheer khan ने जो बयान दिए, चार गेंदबाजों का नाम लिए, jasprit bumrah, mohammed siraj, arshdeep singh और mohammed shami, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर शमी फिट है तो उन्हें होना चाहिए और mohammed shami वो तेज गेंदबाज हो सकते हैं जो team india के लिए एक्स फैक्टर साबित हो सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल मान्य, और mohammed shami की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, क्योंकि हमने देखा वर्ल्ड कप में सबसे मुझे बुरा लगा कि उन्हें चार पहले चार मुकाबले में मौका नहीं दिया गया और उन्होंने दिखाया कि आपने एक बहुत बड़ा गलत डिसीजन लिया था, उनको मौका नहीं देके, क्योंकि बाकी के मुकाबले में जिस तरीके का उनका परफॉर्मेंस था, ताबड़तोड़ गेंदबाजी, मतलब इस, इस टाइम पे वो विकेट निकाल रहे थे जिस टाइम इंडिया को ज़रूरत थी, और वो मोस्ट विकेट टेकिंग गेंदबाज बन गए पूरे वर्ल्ड कप के।
बिल्कुल नहीं मिला। बिल्कुल
इसके बावजूद कि उनको मौका नहीं दिया गया था चार मुकाबले में, स्टार्टिंग के चार मुकाबले में।
बिल्कुल, लेकिन उन्होंने आके भरपाई अपनी जरूर करी क्योंकि उसके बाद वो जिस तरह उन्होंने 5 विकेट हॉल, 4 विकेट हॉल इतना आसान बना दिया था, जबकि उसमें से भी चार मुक-, उन्होंने चार मुकाबले मिस भी किए और जो मुकाबले खेले उसमें से एक मुकाबले विकेट लेस भी रहे थे, लेकिन उसके बावजूद highest wicket taker mohammed shami थे।
बिल्कुल <laughs> आसान बना दिया, मजाक बना दिया था।
दिखाया कि team india ने गलती करी शुरुआत में, उन्हें बेंच करके उन्हें जगह नहीं दी, लेकिन अब मुझे नहीं लगता कि अगर वो फिट हो रहे हैं तो कोई भी यहाँ पे जो है गलती करने वाली team india उन्हें बेंच पे रखेंगे, उनको फिर से उन्हें पहले ही फर्स्ट से पहले मुकाबले से team india की प्लेइंग 11 में जगह मिलने वाली है।
बिल्कुल, और जैसा कि zaheer khan ने कहा कि arshdeep singh, mohammed shami और jasprit bumrah और siraj खान को मौका देना चाहिए, सारे खिलाड़ी उस काबिल हैं और उन्हें मुझे लगता है T20 world cup में विदाउट एनी डाउट मौका मिलेगा। बस एक सवाल arshdeep पे रहेगा, गेंदबाजी अच्छी करते हैं लेकिन नो बॉल और वाइट, जो कि बहुत महंगा पड़ता है T20 मुकाबले में, क्योंकि T20 मुकाबले में अगर आप वाइट और नो बॉल ज़्यादा देंगे तो दिक्कत आएगी।
बिल्कुल
वही दिक्कत avesh khan के साथ भी है।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं देखा जसप्रीत यहाँ पे अगर देखा जाए तो arshdeep singh की ये बात बहुत प्रेडिक्टेबल है, क्योंकि अभी अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज भी चल रही थी और वो जब खेल रहे थे प्लेइंग इलेवन का हिस्सा थे, तब हर कोई पहले ही प्रेडिक्ट करे कि पहले ओवर में arshdeep अगर आ रहे तो पहली गेंद की जो शुरुआत है पहले ओवर की वो आपकी वाइड से ही होने वाली है और वो चीज़ हमें होती हुई दिखी भी है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
arshdeep का एक एक्स्ट्रा सा कंसर्न जरूर रहता है, लेकिन मुझे लगता है कि आपके टी ट्वेंटी आई में आपके एक गो टू बॉलर बन चुके हैं कहीं ना कहीं arshdeep.
बिल्कुल।
आप किसी भी देखोगे रिसेंट जो भी टी ट्वेंटी सीरीज इंडिया ने खेली है उन सबका हिस्सा arshdeep रहे हैं और T20 world cup खेल भी चुके हैं, जहाँ पे उनको एक्सपीरियंस है, उनको इस वर्ल्ड कप का प्रेशर हैंडल किस तरह करना है, एक्सपीरियंस जहाँ पे झेल चुके हैं।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि arshdeep के साथ जाना कोई चाहता हो नहीं चाहता, लेकिन team india में भरोसा जताने वाली है और उनके साथ भी जरूर जाएगी।
मुझे भी लग रहा है, बिल्कुल मुझे लग रहा है arshdeep स्क्वाड में ज़रूर शामिल होंगे। और उनका जो अभी हम देखें अफगानिस्तान सीरीज में भी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, पहले मुकाबले का पहला ओवर उनको दिया गया और वो मेडन गया था, तो प्रेशर तो डालते हैं, लेकिन उनकी जो एक कमी है वो यही है कि वाइट और नो बॉल, बाकी गेंदबाजी में विकेट चटकाते हैं T20 मुकाबले में, मतलब अगर उनको गेंद मिला है तो कोशिश उनकी ये रहती है ज़्यादा से ज़्यादा विकेट निकालें, लेकिन बस कमी यही रहती है कि मुझे लगता है कि arshdeep को स्क्वाड में शामिल किया जाएगा मान्य।
बिल्कुल। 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 बिल्कुल।
बाकी अगर हम siraj और jasprit bumrah और mohammed shami की बात करें तो इन पर तो कोई क्वेश्चन ही नहीं है, इनको तो शामिल करना ही पड़ेगा।
ये आपकी कमाल के बिल्कुल।
और इस बार तो मुझे नहीं लगता इतनी बड़ी गलती करेगी बीसीसीआई कि mohammed shami को बेंच पे बैठा है।
बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे देखना होगा कि चार विकल्प के साथ ही जाते हैं या स्पिनर एक्स्ट्रा खिलाते हो कि पिच पे भी काफी डिपेंड रहेगा क्योंकि इंडिया के जो सारे मुकाबले हैं, जो इंडिया के सारे मुकाबले हैं शुरुआत की ग्रुप स्टेजेस की बात करें तो वो सारे आपके न्यूयॉर्क में होने वाले हैं।
बिल्कुल, न्यूयॉर्क और वेस्ट इंडीज, बिल्कुल।
तो वहाँ की पिचेस किस तरह की बनाई जा रही है, किस तरह की वहाँ पे पिचेस तैयार की जा रही है, पेसर को मदद कर रही है, स्पिनर को कर रही है, तो वो डिपेंड काफी करेगा।
बिल्कुल।
अगर आपके तीन स्पिनर ही सिर्फ खेल पा-, अगर तीन पेसर ही सिर्फ आपके खेल पाएंगे तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि team india सिर्फ बुमराह, siraj और shami के साथ ही जाए। अगर shami फिट नहीं है तो arshdeep को मौका मिल सकता है, वरना स्पिनर के साथ ज़्यादा जा सकती है। वो डिपेंड करेगा कहीं ना कहीं पिच पर, लेकिन हाँ स्क्वाड में आपके ये चार पेसर तो आपके ज़रूर होने ही वाले हैं, हम कह सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, और mohammed shami की फिटनेस अभी ठीक नहीं है, लेकिन अगर वो फिट हो जाते हैं तो मुझे लगता है वो बहुत मतलब एक्स फैक्टर हैं, जैसा कि zaheer khan करे तो वो एक्स फैक्टर बनकर आएंगे, क्योंकि उन्होंने दिखाया था वर्ल्ड कप में। अगर वो फिट नहीं होते तो एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होगा इंडियन टीम के लिए, क्योंकि वो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाले हैं T20 world cup में और उन्होंने अपनी इंपॉर्टेंस दिखा दी है।
बिल्कुल। बिल्कुल। लेकिन कहीं ना कहीं लगता है कि shami की वापसी हो जाएगी, क्योंकि shami पर खबरें आ रही है कि इंग्लैंड के खिलाफ जब इंडिया ने पांच मैचों की टेस्ट सीरीज खेलनी है, पहले दो टेस्ट मैच के लिए जो स्क्वाड आई उसमें तो उनका नाम नहीं था, लेकिन तीसरे टेस्ट मैच के लिए वो अवेलेबल हो सकते हैं।
बिल्कुल।
बाकी जब तीसरे टेस्ट मैच के लिए स्क्वाड आएगी तो पता चल ही जाएगा कि shami तब तक अवेलेबल है या नहीं है, वरना आईपीएल तक उनकी वापसी हो सकती है।
बिल्कुल। हो जाएगी, बिल्कुल।
अभी टाइम है वर्ल्ड कप शुरू होने में, अभी तो यहाँ पे जो है देखा जाए जनवरी चल रहा है और एक जून से आपका T20 world cup 2024 शुरू होने वाला है, तो अभी समय काफी ज्यादा बाकी है, तब तक shami रिकवर कर सकते हो, team india में जगह अपनी कंफर्म बनाने ही वाले हैं वो सीधा आते ही। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि आपके ये चार गेंदबाज होने वाले हैं। बाकी यहाँ पे zaheer khan ने तो अपने विकल्प बता दिए, उन्होंने तो अपने यहाँ पे जो है ओपिनियन दे दिया। बाकी zaheer khan के ओपिनियन से आप लोग कितना सहमत हैं, या फिर आपको क्या लगता है कि कौन से वो चार तेज गेंदबाज हो सकते हैं जो team india की स्क्वाड में जगह बनाने वाले हैं T20 world cup 2024 के लिए? और फटफट से कमेंट में जरूर बताइए और जाते जाते toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।